नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे mptet varg 2 3 पहले पार्ट की बात करेंगे, भाग आ का अभ्यास प्रश्न पत्र प्रैक्टिस सेट चल रहा है और प्रैक्टिस सेट नंबर ये आपका फोर्थ रहने वाला है, जिसमें आपके मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती से रिलेटेड हिंदी, अंग्रेजी, रीजनिंग और pedagogy के प्रश्न करेंगे। आपके न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग 30 प्रश्न यहाँ पे पक्के करने वाले हैं। जो सेवन पी एम में हमारी डेली क्लास होती है, लाइव क्लास, तो सभी लोग ज्वाइन कीजिए। क्या आप सभी लोग लाइव क्लास के माध्यम से आ चुके हैं? और इस लाइव क्लास के बाद इसके जो पहले प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे ऑलरेडी लिंक दे दिया जाएगा। तो देर न करते ये सारे यहाँ पे निचोड़ करेंगे। पहले हम जनरल हिंदी के कुछ प्रश्न करेंगे, इसके बाद आपके अगले प्रश्न की बात करेंगे। उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? 8 प्रश्न हम हिंदी इसके करेंगे। तो उच्चारण का यहाँ पे संधि विच्छेद पूछा जा रहा है। आपकी स्क्रीन पर 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। तो उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? उत धन चारण। क्या होगा? उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा उत धन चारण। T option is the right answer. इसके बाद जो है दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कारण कारक का उदाहरण बताइए। राजा ने भिखारी को दान दिया, बच्चा पतंग उड़ाता है, बढ़ई लकड़ी से मेज बनाता है, खान से हीरे निकलते हैं। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो निम्नलिखित विकल्पों में करण कारक का उदाहरण यहाँ पे बताना है। तो करण कारक, कर्ता ने कर्म के करण से, तो से की बात करते हैं तो बढ़ई लकड़ी से मेज बनाता है। ये जो से फैक्टर है यह हमें यहाँ पे बता देता है कि आपका करण, करण कारक। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। हिंदी नॉर्मल पूछी जाएगी, कोई इतना कठिन नहीं है, ये भी ध्यान देना है। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से उत्क्षिप्त व्यंजन बताइए। टाठा, डाढ़ा, जाफा या ढा और अड़ा। सभी लोग बताइए। निम्नलिखित में से उत्क्षिप्त व्यंजन की पहचान करना है। चार में से कौन सा ऑप्शन जो है आपकी स्क्रीन पर सही दिया गया है। उत्क्षिप्त व्यंजन की बात कर रहे हैं तो अंगा और ढा जो हमारा दिया गया है, दोनों हमारे क्या हो जाते हैं, ये आपके उत्क्षिप्त व्यंजन हो जाते हैं। इसलिए according to questions B option सही हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि अनुस्वार को क्या कहते हैं? अयोगवाह, विसर्ग, अनुनासिक या उपयुक्त में से कोई नहीं कहते। सभी लोग बताइए अनुस्वार का इन चार में से क्या बोला जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं अनुस्वार को क्या बोला जाता है, अयोगवाह बोला जाता है। अनुस्वार को क्या कहते हैं? अनुस्वार को अयोगवाह कहते हैं। इसके बाद पांचवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, द्रौपदी का चीर होना मुहावरे का अर्थ है बढ़ा चढ़ा कर कहना, अत्यधिक विस्तृत होना, दृढ़ संकल्प लेना या तुच्छ होना। <coughs> तो जो आपके वर्ग एक का पेपर हुआ तो उसमें हमने देखा था कहावतें एक दो प्रश्न पूछी गई हैं, आपके पर्यायवाची पूछ लिया जाए, कभी विलोम पूछ लिया जाए, कभी प्रत्यय, कभी उपसर्ग, ऐसे पूछ लिए जाते थे। तो इनमें से आपका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा सभी तो आइए सभी यहाँ पे कमेंट कीजिए। लाइव क्लास चल रही है, लाइव क्लास के माध्यम से सभी आप लोग ज्वाइन हैं और इस लाइव क्लास में आप लोगों का फीडबैक क्या है, कमेंट क्या है, ये कमेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो द्रौपदी का चीर होना मुहावरे का अर्थ है। चलिए कमी आ चुका है। तो वाक्य हमारा जो दिया गया है, शासन द्वारा कितनी भी योजनाएँ चला दी जाएँ, लेकिन कोरोना के बढ़ते प्रकोप के कारण गरीबी और बेरोजगारी द्रौपदी का चीर तरह चीर की तरह बढ़ती जाएगी। तो बढ़ती जाएगी मतलब अत्यधिक विस्तृत होना। क्या हो जाएगा? अत्यधिक विस्तृत होना हो जाएगा, या आप कह सकते हैं बढ़ा चढ़ के बातें, ये भी आपकी हो सकती हैं। तो कभी ना समाप्त होना, ये भी एक ऑप्शन आता है। तो अत्यधिक विस्तृत होने की हम बात कर रहे हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से महादेवी वर्मा की रचनाओं के प्रकाशन का सही क्रम, सभी लोग बताइए। निम्नलिखित में से महादेवी वर्मा की रचनाओं के प्रकाशन का सही क्रम है। निहार रश्मि नीरजा सांध्यगीत, निहार नीरजा रश्मि सांध्यगीत, रश्मि सांध्यगीत, निहार नीरजा, नीरजा रश्मि, निहार सांध्यगीत की बात करेंगे। तो महादेवी वर्मा की रचनाओं का जो सही क्रम हो जाता है, पहला होता है निहार, रश्मि, नीरजा और चौथे में आता है सांध्यगीत। तो निहार प्रथम, रश्मि दूसरा, नीरजा तृतीय, सांध्यगीत चौथा। ये भी आपको ध्यान देना है। और रमादेवी वर्मा किस भाषा की कवि थी? तो हिंदी भाषा की कवयित्री थी, कवयित्री थी, ठीक है। इसके बाद देख लेंगे आपका अगला प्रश्न दिया गया है, सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि सेना का पर्यायवाची पूछा जा रहा है। कटक, घटक, तारक, दक्षक। सेना का पर्यायवाची सभी लोग बताइए।
सेना शब्द का पर्यायवाची पूछा जा रहा है। सेना शब्द के पर्यायवाची, पर्यायवाची लिखिए, क्या क्या होता है। तो पहला होता है ऊनी, दूसरा होता है कटक, तीसरा होता है दल, चौथा होता है अनीक। तो अनीक, दल, ऊनी, कटक, ये सेना के पर्यायवाची। इसके बाद आठवां प्रश्न है हिंदी का। माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डार के मन का मन का फेर, उक्त पंक्ति में अलंकार है। सभी लोग बताइए। माला फेरत जुग गया, जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डारी के मन का मन का फेर, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा, श्लेष, यमक, रूपक। तो कौन सा अलंकार हो जाएगा यहाँ पे? यमक अलंकार हो जाएगा। प्रश्न में दी गई पंक्ति में यमक अलंकार है, क्योंकि एक मनका का तात्पर्य मोतियों से होता है। जो ये मनका दिया गया है, इस मनका का तात्पर्य मोतियों से होगा, और दूसरे मनका का तात्पर्य क्या होता है? तात्पर्य मन रूपी मोतियों से। दूसरे का तात्पर्य मन रूपी मनका से है। तो एक हो गया मनका का तात्पर्य मोतियों से, दूसरे का तात्पर्य मन रूपी मोती जो होते हैं। यहाँ पे हमारा यमक अलंकार राइट आंसर हो जाएगा। अब जनरल इंग्लिश के क्वेश्चन करेंगे। Shuffle the correct article in the blanks. Correct article हमें बताना है। खाली स्थान दिया गया है, लायंस इज स्ट्रॉन्ग बीस्ट। अब द, ए, एन, ए, दा इसका प्रयोग करना है। तो सभी लोग जानते हैं आर्टिकल में, सेंटेंस में ब्लैंक सेम स्थान की अगर बात करते हैं तो the lions is a strong beast, यानी पहला ऑप्शन जो दिया गया सही हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे? The lions is a strong beast. क्यों होगा? देखिए ब्लैंक स्पेस के स्थान पर द ए का प्रयोग हुआ है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं the is typically use accompaniment with any noun with specific meaning, noun referring to a single thing. तो we use before a consonant sound. तो हम लोग क्या इसके बिफोर में कॉन्सोनेंट साउंड हो रहा है तो वहां पे हम क्या करते हैं, दा का प्रयोग करते हैं। तो the lions is a strong beast.
इसके बाद आपका दूसरा प्रश्न, use the suitable article in the following sentence. जो सही आर्टिकल है उसको हमें यहाँ पे चयन करना है और बताना है। और आर्टिकल हमारा दिया गया है copper is a useful metal, the metal आएगा, द यूजफुल मेटल आएगा, या आपका none of these useful metal, copper is a useful metal, copper is an metal, useful metal आ जाएगा। सभी लोग बताइए क्या सही होगा। तो कॉपर इज अ यूजफुल क्या आएगा, या कॉपर इज के साथ क्या लिखता है, is a useful metal, ए का प्रयोग यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, ए एन का प्रयोग होता है जहाँ पे हम सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स होते हैं, तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स में हमारा ए एन का प्रयोग होता है, तो यहाँ पे ए का प्रयोग हो गया है, होगा भी। इसके साथ हम अगले प्रश्न की बात करेंगे। Insert the correct article in the sentence below. Correct article यहाँ पे बताना है। There is a woman from the bank on phone, bank a phone, none of these, bank an phone, bank the phone. देखिए द का प्रयोग तो हो नहीं सकता, यह हो सकता है। सभी लोग बताइए क्या होगा। देयर इज, देयर्स या there is a woman from the bank on the phone. The phone क्यों होगा ये भी हम बताएँगे। The would be correct answer from this sentence because article the is used with any noun when the meaning in specific. तो द का प्रयोग इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि एनी नाउन, किसी भी नाउन में जब मीनिंग इज स्पेसिफिक होती है तो वहाँ पे द का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे फोन दिया गया है, तो फोन दिया गया है तो द फोन की बात करेंगे क्योंकि ए एन का तो प्रयोग हो ही नहीं सकता है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं अगले प्रश्न की। Choose the option with the most appropriate usage of article. इनमें से जो मोस्ट आपका अप्रोप्रिएट आर्टिकल्स हैं वो हमें यूज करना है। I saw the US plane yesterday, I saw a US plane yesterday, I saw an US plane yesterday या आई सा प्लेन यस्टरडे। तो प्लेन हम क्या कर रहे हैं ये भी तो रीजन होना चाहिए। तो आई सा आ यूएस प्लेन यस्टरडे, ए का प्रयोग हो जाएगा। ए का प्रयोग किस लिए होगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि आर्टिकल में ऑप्शंस देखा जाता है। तो आई सा आ यूएस प्लेन यस्टरडे दिया गया है क्योंकि ए का used before words that start with consonant sounds even if the consonant sound is made by a vowel H.
ए यूनिवर्सिटी, जिसे ए यूनिवर्सिटी कहते हैं, उसी प्रकार आ यू एस हो जाएगा, या यूनिवर्सिटी की बात करते हैं, तो इसलिए इसके पहले हम ए का प्रयोग हो जाएगा। तो B option is the correct option, is the right answer. अगला प्रश्न है, choose the, uh, appropriate article in the blank. शुद्ध सही आर्टिकल हमें चयन करना है। A gentleman came to school to see principals, a principal, the principal, an principal या जीरो आर्टिकल होगा। देखिए प्रिंसिपल के पहले किसका प्रयोग होता है? The principal. क्या होगा? द प्रिंसिपल हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न, क्योंकि इसमें देखा जाए the is the definite article which is used before singular and plural nouns. When the noun is specific for particular this singles that the noun is definite, that is refers to a particular members of a group. तो the dog that bit me ran away, तो द प्रिंसिपल की बात करेंगे। ठीक है, अब आती है बारी आपकी रीजनिंग और तार्किक वाले प्रश्न करेंगे। तो सभी लोग क्या तैयार हैं रीजनिंग और तार्किक वाले प्रश्नों को देखकर समझना और व्याख्या करना? चलिए रीजनिंग में पहला प्रश्न आ चुका है कि घंटे का संबंध सेकंड से है, उसी तरह टर्सरी का संबंध किससे होगा? ऑर्डिनरी से, प्राइमरी से, सेकेंडरी से, इंटरमीडियरी से। घंटे का <laughs> जो संबंध है सेकंड से बताया गया, नहीं बड़े से छोटे का संबंध बताया गया। घंटा बड़ा होता है, सेकंड तो छोटा समय होता है। इसी प्रकार टर्शियरी का संबंध पूछा जा रहा है, तो टर्सरी का संबंध क्या हो जाएगा, किससे होगा? टर्सरी बड़ा है तो क्या होगा, इससे छोटा प्राइमरी हो जाएगा, तो टर्सरी का संबंध प्राइमरी से हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो भी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। रीजनिंग में दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है, खेल का संबंध लोगों से है, उसी तरह राष्ट्र का संबंध किससे होगा? प्रतीक से होगा, शासक से होगा, जानवर से होगा या गान से होगा? सभी लोग बताइए। तो खेल का संबंध लोगों से है, उसी तरह राष्ट्र का संबंध किससे हो जाएगा? खेल कौन खेलता भाई? लोग ही मिलेंगे तभी तो खेल हो जाएगा। और राष्ट्र किससे मिलके बनता है? राष्ट्र का संबंध किससे होता है? प्रतीक से होता है। प्रतीक इज द राइट आंसर। कोई भी डाउट हो बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। सेवन पी एम में डेली आपकी लाइव क्लास होगी फर्स्ट पार्ट की, डेली नए प्रश्न मिलेंगे आपको। क्रम आपका दिया गया है A E Z E I Y I O X equal to होगा।
बाईं ओर दो पद किसी तरह समान है और दाईं ओर के दो पद भी उसी तरह समान है, तो वह हमें बताना है। यानी कि जो संबंध आपके ए ई जेड का है, ए ई जेड से ए ई वाई का है, वही संबंध आई ओ एक्स से और जो ऑप्शन दिए गए हैं इनसे होगा। तो ए ई जेड से संबंध कैसे निकालेंगे, पहले ये तो जानना जरूरी है। ए ई जेड हो गया, इसका संबंध ई आई वाई से कैसे हो रहा है, तो जेड के पहले वाई आता है, जेड वाई, ई के बाद आई, ए के बाद ई का संबंध दिया गया है। इसी प्रकार आपका आई ओ एक्स का जो संबंध हो जाएगा तो किससे हो जाएगा, ओ यू डब्ल्यू से, एक्स डब्ल्यू ओ यू और आई के बाद ओ, एम एन ओ होता है ना, दो है ना, बी सी डी के बाद ई आता है ना, उसी प्रकार। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, O U W, D option is the right answer. अगला रीजनिंग का प्रश्न दिया गया है, तीन परस्पर संबंधित शब्दों का एक समूह दिया गया है, तीन परस्पर संबंध दिए गए, मार्बल, स्लेट और जेनिस। अब इनमें से शब्द समूह को हमें चुनना है, तीन ऑप्शन दिए गए हैं, इनसे हमें चुनना है। तो मार्बल मतलब संगमरमर का संगमरमर का संबंध हो जाएगा, स्लेट का संबंध पटिया से संबंधित हो जाता है और गिनीस का जो संबंध हो जाता है वह आपके खनिज से या द्रव्य संबंधित हो जाता है। तो इसी प्रकार आपका क्वार्ट्जाइट का संबंध किससे हो जाता है, इन्हीं से हो जाता है, संगमरमर, पटिया, खनिज, क्वार्टाइ क्वार्ट्जाइट। तो अर्थों से संबंधित दिया गया था, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला जो रीजनिंग आपका प्रश्न दिया गया है, दिया गया अनुक्रम दिया गया दो सौ पचपन, दो सौ संतावन, दो सौ नवासी, इसके लिए लुप्त मान होगा। ये इस प्रकार के वर्ग एक में आया हुआ आए भी है, डेली प्रश्न एक दो आए हैं, अनुक्रम वाले आए हैं, अनुपात वाले प्रश्न आए हुए हैं। तो इन प्रकारों इन प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल किया जाता है। दो सौ पच्चीस किसका वर्ग, वर्ग है, पंद्रह का वर्ग है, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस होता है, होता है कि नहीं होता है। पंद्रह धन एक का वर्ग कर देते हैं तो दो सौ छप्पन धन एक हो जाएगा, इक्वल टू दो सौ संतावन हो जाता है आपका। उसी प्रकार दो सौ नवासी किसका है, सत्रह का वर्ग है, सत्रह धन एक का वर्ग कर देते हैं, यानी अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस आ जाएगा और धन एक करते हैं टोटल तीन सौ पच्चीस हो जाता है। तो तीन सौ पच्चीस किस ऑप्शन में दिया गया है? ये ऑप्शन में कुछ नहीं करना है। इसमें दो सौ पच्चीस किसका दिया गया है? पंद्रह का वर्ग दिया गया था, दो सौ पच्चीस होता है, हमने केवल एक जोड़ दिया है, पंद्रह धन एक का वर्ग कर दिया है तो पंद्रह धन एक सोलह का वर्ग कितना होता है? दो सौ छप्पन होता है, और इसमें भी एक जोड़ दिया गया है दोनों तरफ में, तो दो सौ संतावन हो जाता है, जो हमारा यह आर्टिकल कह रहा है। इसी प्रकार दो सौ नवासी हमारा सत्रह का वर्ग है, तो सत्रह धन एक कर देंगे, सत्रह धन एक का वर्ग कर देंगे और जो आएगा उसमें भी एक जोड़ देंगे, यानी अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस होता है, इसमें एक जोड़ देंगे तीन सौ पच्चीस आ जाएगा। वही क्रिया करना है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, जैसे फूल एक गुलदस्ता है वैसे मंत्री है, एक मत है, विभाग है, मंत्रिमंडल है या चुनाव क्षेत्र हो जाएगा। तो जैसे एक फूल का गुलदस्ता होता है, यानी फूलों से गुलदस्ता बनता है, वैसे मंत्री जो है किससे बनते हैं, सभी लोग बताइए। ठीक उसी प्रकार मंत्री क्या है, मंत्रिमंडल, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फूल से गुलदस्ता, मंत्री से मंत्रिमंडल। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मैच विन से संबंधित है, उसी तरह एग्जामिनेशन किससे संबंधित होगा? मैच होगा तो कोई ना कोई जीतता है, और एग्जाम एग्जामिनेशन होगा तो कोई ना कोई क्या करता है, एग्जाम से एग्जामिनेशन किससे संबंधित हो जाता है, सफलता से, अर्थात सक्सेस से संबंधित हो जाता है। डी ऑप्शन ऑलरेडी सही हो जाएगा। तो सात प्रश्न हमने रीजनिंग के भी कर दिए। देखिए टोटल हिंदी के हमने कितने आठ क्वेश्चन किए, पाँच क्वेश्चन इंग्लिश किए, सात क्वेश्चन इसके कर लिए। तो टोटल कितने क्वेश्चन हो गए, ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए। और दस आपके जो प्रश्न करेंगे वह pedagogy के प्रश्न करेंगे। अब करेंगे pedagogy के प्रश्न, ध्यान दीजिएगा। लेव वाइगोत्स्की व जीन पियाजे जी के सिद्धांतों में मुख्य भेद क्या है? बच्चों की व्यर्थ रचना की प्रक्रिया में भूमिका, वस्तुनिष्ठ रचनात्मक, बच्चों के सक्रिय निष्क्रिय कार्यकर्ता के रूप में देखना, भाषा व सोच के बीच सीखने की प्रक्रिया, समझ सरल और जटिल। देखिए लेव वाइगोत्स्की और जीन पियाजे जी के सिद्धांतों में जो मुख्य भेद है वह है भाषा व सोच के संबंधी, इनके बीच संबंधी सोच अलग अलग। वाइगोत्स्की का कहना कि बच्चे में पहले भाषा का विकास होता है, इसके बाद विचार सोच आते हैं, परंतु जीन पियाजे जी का मानना है कि बच्चे से पहले विचार आते हैं, बाद में भाषा का जन्म होता है। ठीक है, तो वाइगोत्स्की कहना पहले भाषा जन्म होता है और जीन पियाजे का कहना भाषा का जन्म बाद में होता है, बस इतना अंतर है। अगला, रुचि को तीन पेंसिल दिखाई जाती है, वह देखती है कि पेंसिल का पेंसिल खा से बड़ी है और पेंसिल खा पेंसिल गा से बड़ी है। जब रुचि वह निष्कर्ष निकालती कि खा गा से बड़ा है तो वह जीन पियाजे जी के किस संज्ञानात्मक विकास की विशेषता को दर्शा रही है। तो सिंपल सी बात है, वह हो जाएगा हमारा सकर्मक अनुमान।
क्योंकि जीन प्याजे जो सकर्मक अनुमान है वह गणनात्मक विकास की विशेषता को दर्शा रही है। अगला प्रश्न, बुद्धि की स्पीयरमैन परिभाषक में जो कारक होता है जी, जी और एस फैक्टर आपने पढ़े होंगे, जी और एस कारक। तो जी कारक क्या होता है? जी होता है समान बुद्धि और जो एस होता है स्पेशल, ठीक है, जनरल, जी से जनरल, एस से स्पेशल, तो समान बुद्धि जी परिभाषा हो जाएगा जो प्रत्येक व्यक्ति में अलग-अलग मात्रा में पाई जाती है। सीखने के आकलन के बजाय सीखने के लिए आकलन सुनिश्चित करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए कि वह क्या करे। तो सीखने के आकलन के बजाय सीखने के लिए आकलन सुनिश्चित करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि वह शिक्षण अधिगम की दैनिक प्रक्रिया में आकलन को शामिल करे। ये कई बार पूछा गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। अगला प्रश्न है, अधिगम संबंधी वह कठिनाइयाँ जिसमें से कम देर तक ध्यान केंद्रित हो पाए, आवेगशीलता हो और निराशाओं के प्रति कम सहिष्णुता हो, निम्नलिखित में से किसकी ओर इशारा करता है? तो अधिगम संबंधी वह कठिनाई जिसमें से कम देर तक ध्यान केंद्रित हो पाए, आवेगशीलता हो और निराशाओं के प्रति सहिष्णुता हो, निम्नलिखित में से जो इशारा कर रही है वह है अवधान न्यूनता अतिक्रियाशीलता विकार। क्योंकि जिस बालक को अधिगम संबंधी कठिनाई हो और देरी तक अधिगम में ध्यान केंद्रित ना कर पाए, साथ ही साथ आवेगशीलता भी है और निराशाओं के प्रति कम सहिष्णुता रख रहा है, तो अवधान न्यूनता अतिक्रियाशीलता का विकास हो जाए। इसके बाद अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा क्रियाकलाप बच्चों के सीखने में उनके पूर्व ज्ञान का उपयोग नहीं करता है। देखिए, बच्चों के पूर्व ज्ञान पर क्रियाकलाप जो उपयोग करता है वह संकल्पना मानचित्र है, स्कीमा सक्रियता है, विचारावेश है, लेकिन रटना नहीं है दोस्तों। रटना जो है ये पूर्व ज्ञान का उपयोग करके नहीं होता, ये बिल्कुल भी आपका सही नहीं पाया जाएगा। और रटना हमेशा pedagogy में इस शब्द को नेगेटिव माना गया है, बाहर ही रखा गया है। एक अध्यापिका को अपने कक्षा कक्ष में किन विभिन्नताओं को सम्मान देना चाहिए और सम्मिलित करना चाहिए? तो एक अध्यापिका को शिक्षक शिक्षिका को अपने कक्षा कक्ष में विभिन्नताओं को सम्मान देने के साथ साथ सम्मिलित करना चाहिए सामाजिक संस्कृति को।
क्योंकि कक्षा में विभिन्न सामाजिक संस्कृतियां पृष्ठभूमि के छात्र होते हैं जिनसे शिक्षक को समान रूप से व्यवहार करना चाहिए। अगला प्रश्न है, समस्या के समाधान की वह प्रणाली जिसमें लक्ष्य से आरंभ करके क्रमशः पीछे की तरफ चलकर हल तक पहुंचा जाता है कहलाती है। तो समस्या के समाधान की वह प्रणाली जिसमें लक्ष्य से आरंभ करके क्रमशः पीछे की तरफ चलकर हल तक पहुंचा जाता है, क्वेश्चन के आंसर तक पहुंचा जाता है, वह हमारी कहलाती है पश्चगामी कार्यकारी युक्ति। पीछे की ओर काम करने की रणनीति का उपयोग करते समय शुरुआत में वापस आने के लिए प्रत्येक ऑपरेशन को उलट दिया जाता है। ठीक है, तो छात्र पीछे की ओर काम करते हैं, उन्हें क्या है, घटाना होता है, और अगर वे आगे पर काम करते हैं तो गुणा करना होता है। उन्हें पीछे की ओर काम करते हुए विभाजित करना होगा। इसे पश्चगामी कार्यकारी युक्ति कहलाती है। एक शिक्षिका पाठ्यवस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है कि विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम आधारित होगा। देखिए, एक शिक्षिका अध्यापिका है जो पाठ्य वस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग कर रही है और अपने विद्यार्थियों के साथ चर्चा भी कर रही है। तो विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम किस पर आधारित हो जाएगा? ज्ञान के निर्माण पर आधारित हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी शब्दावली प्रायः अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है? संवेग, आवश्यकता, उत्प्रेरण, पुरस्कार या प्रेरक। इनमें से वह शब्दावली प्रायः अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव के साथ जो इस्तेमाल की जाती है तो वह क्या कहलाएगी? वह आपकी आवश्यकता कहला जाएगी। क्योंकि जिस प्रकार से हम अपनी आवश्यकता को संतुष्ट करने के लिए कुछ लक्ष्य निर्धारित करके उन्हें प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, तो आवश्यकता अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव के लिए प्रयोग में लाया जा सकता है और कहलाती आवश्यकता। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। तो I hope सभी।